दोस्तों, आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत है। SSC GD एग्जाम 2023 6 फरवरी ऑल Shift का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है। मेरे प्यारे दोस्तों, एक छोटा सा पैटर्न में बदलाव देखने को मिल रहा है, उसके बारे में बात करेंगे। पूरे दिन का पेपर जो एनालिसिस होगा उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। जिनका एग्जाम अभी आगे आने वाले दिनों में उनको किन बातों का ध्यान रखना है वो सब कुछ इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। और पूरे दिन में पूछे गए 105 प्रश्न भी हम इसी वीडियो में कवर करेंगे, तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी, पूरी वीडियो को देखेगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक क्वेश्चन पूछा गया था, मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा भारोत्तोलन, यानी कि वेट लिफ्टिंग से संबंधित है। देखिए, खेल से संबंधित खिलाड़ियों पर मैं एक वीडियो बना चुका हूं, अगर आप लोग पढ़ के गए होंगे तो ये क्वेश्चन गलत नहीं करके आते। अगला क्वेश्चन आता है, सातवाहन वंश का समय क्या था? तो देखिए, स्थापना हुई थी 230 से 60 ईसा पूर्व के बीच राजा सिमुक ने की थी दोस्तों, ये आपको याद रखना है। सातवाहन राजाओं ने दोस्तों 450 वर्षों तक शासन किया था। ये पॉइंट आप एक्स्ट्रा याद रखिएगा क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है। असहयोग आंदोलन कहाँ हुआ था? तो देखिए, सितंबर 1920 में दोस्तों असहयोग आंदोलन हुआ था। कहाँ पर? कोलकाता में। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। देखिए, अगला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, सत्रिया नृत्य किस धर्म से है? तो सत्रिया नृत्य को दोस्तों वैष्णव धर्म के प्रचार हेतु प्रचलित करवाया गया था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। देखिए, क्वेश्चन था दोस्तों, छठी पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य क्या था? तो लक्ष्य रखा गया था दोस्तों 5.2% और प्राप्त हुआ था, आई थिंक ये उल्टा हो गया, ये 5.7% रखा गया होगा और 5.2% अचीव हुआ था, इस प्रकार से होगा। देखिए, मुख्य उद्देश्य क्या था दोस्तों, ये भी आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आर्थिक विकास और गरीबी को खत्म करना था दोस्तों छठी पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य। कार्यकाल रहा था 1980 से 1985 तक, ये पॉइंट भी आप लोग नोट करके हुए चलिएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु कितनी होती है? 35 वर्ष है। क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। 35वें राष्ट्रीय खेल कब हुए थे दोस्तों? 31 जनवरी से 14 फरवरी 2015 में हुए थे। कहां पर हुए थे? केरल में हुए थे, ये भी नोट कर लीजिएगा। 2004 में शास्त्रीय नृत्य पुरस्कार किसे दिया गया था? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों केलुचरण महापात्र को, ये भी पॉइंट आपसे पूछा गया था। महाराष्ट्र में अंधेरी ईस्ट विधानसभा उपचुनाव कौन जीते दोस्तों? तो ऋतुराज लटके इसका क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। देखिए, जो मैं एक पॉइंट बोल रहा था कि एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनका एग्जाम है दोस्तों आगे आने वाले दिनों में, उनको ध्यान रखना है। क्वेश्चन रिपीट वाला, अगर मैं अभी तक की सारी Shift की बात करूं जिन्होंने सारे पेपर एनालिसिस देखे होंगे दोस्तों, 5 से 7 क्वेश्चन तो रिपीट हो रहे हैं, ज़्यादा ही हो रहे होंगे दोस्तों, इतने तो वो हैं जो बच्चे आते ही बता पा रहे हैं। तो अगर आप लोग सारे एनालिसिस एक टाइम पर देखना चाहते हैं तो अब दोस्तों बहुत टाइम खर्च हो जाएगा। अगर आप वीडियो देखने बैठेंगे तो वीडियो तो मत देखिएगा अभी, मैं आपको एक PDF देता हूं जिसमें सारे पेपर एनालिसिस हैं अभी तक के।
तो आपको करना क्या होगा, Only Top Study App को अभी तुरंत जाकर के डाउनलोड करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, और यूट्यूब फ्री वाले सेक्शन में जाइएगा, यहाँ पे SSC GD का एक अलग से ऑप्शन मिलेगा। इसमें से दोस्तों 1400 क्वेश्चन की जो SSC GD में अभी तक पूछे गए एक PDF मिलेगी जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको आप यहाँ से जाकर के ले लीजिए और उससे पढ़ के जाएगा। आप मान दोस्तों यकीन मानिए पाँच से सात क्वेश्चन आपके बिल्कुल यहाँ से फिक्स हो जाएंगे उस PDF से, ठीक है। बाकी एनालिसिस देखते रहिए, और भी चीज़ें मैं बताता रहूँगा। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है इसको वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से। चलिए और बात करते हैं दोस्तों जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? यार बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ये हो जाएगा दोस्तों भारत। इसके अलावा दो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको याद रखने हैं दोस्तों। भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, एक तो ये पॉइंट याद रखना है। और अमेरिका का संविधान दोस्तों सबसे पुराना लिखित संविधान है, ये भी पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। एक क्वेश्चन था दोस्तों, संगमरमर का रासायनिक सूत्र क्या था? सी ए सी ओ थ्री। मैंने परसों ही दोस्तों संभावित प्रश्न की जो हमारी वीडियो है उसमें कवर कराया था संगमरमर का रासायनिक सूत्र, और ये भी बोला था कि दोस्तों हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आएगा। आप संभावित प्रश्न की वीडियो भी जरूर देख के जा सकते हैं। बीस से बाईस वीडियो है जो मैंने अपलोड की है, उनकी एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना रखी है और प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, महाराष्ट्र में सबसे कम उम्र के स्पीकर कौन बने हैं? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों राहुल नरवाकर, ये आपका हो जाएगा राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। ओलंपिक 2020 कहाँ हुए थे? तो 2020 के दोस्तों जो ओलंपिक है वो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, ये आयोजन हुए थे दोस्तों टोक्यो में, ये आपको याद रखना है। पुस्तकालय में क्या आ, क्या किया जाता है दोस्तों? पढ़ाई की जाती है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों आंसर पढ़ाई था। 2011 जनगणना के अनुसार दूसरा सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला राज्य दोस्तों पूछा गया। देखिए थोड़े दिन पहले ही तीसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य पूछा गया था और मैंने उसी दिन बताया था कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर वाला महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर वाला दोस्तों बिहार हो जाएगा। तो ये पॉइंट आपको जरूर नोट कर लेना है, जो ब्लू में लिख, लिख के लेके आता हूं मैं एक्स्ट्रा, ये अगर आप लोग देखते हैं ना दोस्तों इनसे बहुत क्वेश्चन फंसते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति किससे संबंधित है? तो लोक लेखा समिति मेरे प्यारे दोस्तों भारत सरकार के खर्चों की लेखा परीक्षण करने वाली समिति है, ये आपको याद रखना है। इसका गठन भारत सरकार अधिनियम 1919 के अंतर्गत पहली बार 1921 में हुआ था, तो ये भी पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। वर्तमान में लक्षद्वीप के उपराज्यपाल कौन है दोस्तों? तो श्री सुशील सिंह जी हो जाएगा राइट आंसर, ये आपको याद रखना है। खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 में सर्वाधिक मेडल किसने जीता दोस्तों? महाराष्ट्र इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, संक्रमक कब सॉरी का विलोम शब्द होगा यहाँ पर, तो असंक्रमक हो जाएगा राइट आंसर। आकर्षण का विलोम शब्द भी पूछा गया था तो विकर्षण हो जाएगा राइट आंसर। आग बबूला होने मुहावरे का अर्थ आपसे पूछ लिया गया दोस्तों, तो क्रोध से उत्तम हो जाना, ये इसका आंसर हो जाएगा। मैडम सर नामक आत्मकथा के लेखक कौन है दोस्तों? राइट आंसर रहेगा मंजीरी जरू, जरूहर, ये आपको याद रखना है। तो ये पॉइंट भी आपसे पूछा गया था। बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 में हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा गया था। बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया था दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है। आ, एक क्वेश्चन था, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों कुमार गुप्त प्रथम ने की थी नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना, ये भी आपको याद रखना है। कमल का पर्यायवाची शब्द, देखिए पंकज, नीरज, सरोज, जलज, अंबुज, ये आपके सारे हो जाएंगे कमल के पर्यायवाची शब्द। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सतलज परियोजना किस नदी पर है? तो देखिए जितनी भी परियोजनाएं हैं इन पर भी वीडियो आ चुकी है आपकी, इनको भी देख लेना। चेनाब नदी पर है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो लक्षद्वीप दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आ, इसका कुल क्षेत्रफल है केवल बत्तीस वर्ग किलोमीटर, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गणगौर राजस्थान में किस दे, देवी की पूजा की जाती है? तो शिवाजी सॉरी शिवजी और पार्वती जी की पूजा की जाती है दोस्तों गणगौर रा, राजस्थान में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, शिवजी और पार्वती जी की पूजा यहाँ पर की जाती है। मौलिक अधिकार किस देश से लिए गए हैं? तो ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। मैं बोल रहा हूँ दोस्तों आप लोगों को, अगर आप पुराने वाली PDF पढ़ के जाएंगे ना तो उसमें से बहुत क्वेश्चन रिपीटेड आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब मतलब अगर देखा जाए तो क्वेश्चन थोड़े ख, आ, मतलब ऐसे हो गए, ख़त्म से नहीं हो जाते, फिर लास्ट में रिपीट करने पड़ते हैं, तो वैसा सा चल रहा है। और अगर नॉर्मलाइजेशन भी हुआ दोस्तों, लास्ट वाले जो बच्चों का भी एग्जाम चल रहा है उनके साथ में ही आ, मतलब वो होगा, इनके ही मार्क्स थोड़े घटेंगे, क्योंकि अब थोड़ा ईजी मेरे को पैटर्न लग रहा है स्टार्टिंग से अगर थोड़ा देखा जाए। जम्मू कश्मीर में माई गवर्नमेंट पोर्टल किसने लॉन्च किया था? तो मनोज सिन्हा दोस्तों यह पोर्टल लॉन्च किया था, ये आपको याद रखना है। केलुचरण महापात्रा किस नृत्य से संबंधित है? उड़ीसी नृत्य से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। केलुचरण महापात्रा दोस्तों पद्म विभूषण पा चुके हैं, ये पॉइंट भी आपको नोट कर लेना है, क्या पता यहाँ से क्वेश्चन बन जाए। अगला क्वेश्चन है, बलबन का कार्यकाल कब से कब तक था? तो 1265 से बारह तक था। और गयासुद्दीन बलबन दोस्तों इसका वास्तविक नाम था, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का शासक था ये, ये भी नोट कर सकते हैं। देखिए एक क्वेश्चन था कि अंग अंग खालिस्तान होना मुहावरा पूर्ण कीजिए, तो देखिए अंग अंग ढीला होना, ऑप्शन में था ढीला दोस्तों, यही यहाँ पे आंसर बन रहा था बच्चे के अकॉर्डिंग, जो उसने ऑप्शंस के बताया है कि सर यही आंसर बन रहा था। अंग अंग ढीला होना अर्थ होता है दोस्तों बहुत थक जाना, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। एक क्वेश्चन दोस्तों, असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो 1 अगस्त 1920 में दोस्तों असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। और ये क्वेश्चन दोस्तों अलग-अलग दो Shift में पूछा गया है।
पर्वत का पर्यायवाची शब्द क्या है? अमन, शैल, नगर और भूधर, पहाड़, अचल। दोस्तों पर्वत के ये सभी पर्यायवाची हो जाएंगे, ये आपका याद रखना है। भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किसने की थी? तो ये क्वेश्चन दोस्तों रिपीट हो चुका है, एम एस स्वामीनाथन जी ने की थी। और हरित क्रांति पर मैंने एक अभी वीडियो बनाई थी दोस्तों, कल रात में ही, सॉरी परसों रात में बनाई थी। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा तो देख लेना, उसमें सारे क्वेश्चन कवर करा रखे हैं जो हरित क्रांति से संबंधित बन सकते हैं। कौन सा रक्त का पर्यायवाची शब्द है दोस्तों? लहू, खून, इस प्रकार से आपका राइट आंसर बन जाएगा। दोस्तों नीति दोस्तों नीति आयोग की फुल फॉर्म आपसे पूछी गई थी, तो national institute for transforming India. देखिए फुल फॉर्म पर दोस्तों हर Shift में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग जरूर ध्यान रखना, फुल फॉर्म से क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आएंगे, तो एक बार जो वीडियो बनाई है उसको देख के चले जाना। जीएनपी फुल फॉर्म, जीएनपी की फुल फॉर्म पूछी गई थी तो ग्रोस नेशनल प्रोडक्ट हो जाएगा राइट आंसर। भारत छोड़ो यात्रा 2022 किसने शुरू की थी? तो राहुल गांधी जी ने शुरू की थी। ये इस, देखिए भारत जोड़ो से ही अगर मैं बात करूं दोस्तों तो कम से कम 3-4 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुके हैं। राहुल गांधी जी ने दोस्तों 7 सितंबर 2022 को तमिलनाडु से ये यात्रा शुरू की थी, कन्याकुमारी से, और भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत हुई थी। ये पॉइंट आपको नोट कर लेना है। झावरी बहनें किस नृत्य शैली के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? मणिपुरी, ये आपको याद रखना है। गुरु विपिन को अक्सर मणिपुरी नृत्य का जनक माना जाता है, ये पॉइंट नोट कर लेना है। मुख्य रूप से मणिपुरी नृत्य से जुड़ी 3 शैलियां हैं दोस्तों, ये भी नोट कर लेना है। 2018 एशियन खेल में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? नीरज चोपड़ा जी। और अगर मैं बात करूं दोस्तों उद्घाटन समारोह के दौरान भारत के ध्वजवाहक नीरज चोपड़ा जी थे। इंडोनेशियन में दोस्तों जकार्ता और पालेमबांग में 2018 एशिया खेलों की मेजबानी की गई थी, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर सकते हैं। लावणी कहाँ का लोक संगीत है दोस्तों? महाराष्ट्र हो जाएगा राइट आंसर। राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु दोस्तों 35 होती है। देखिए न्यूनतम आयु जब राज्यपाल की पूछी गई थी मैंने तभी बताया था दोस्तों राष्ट्रपति जी की पूछी जा सकती है, और फिर आगे की दूसरी तीसरी Shift में राष्ट्रपति की दोस्तों न्यूनतम आयु पूछ ली थी, तो दोनों की 35 ही होती है, ये आपको याद रखना है। पुष्कर मेला कहाँ लगता है दोस्तों? राजस्थान के अजमेर जिले में लगता है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। देखिए अस्पृश्यता यानी कि अनटचेबिलिटी क्वेश्चन रिपीट हो गया ये वाला भी, से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो अनुच्छेद दोस्तों 17 हो जाएगा। अनुच्छेद 17 कहता है कि अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया है और किसी भी रूप में इसका अभ्यास वर्जित है। आईबी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तपन कुमार डेका इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक क्या है दोस्तों? 132 है। और मानव विकास सूचकांक 2020-21 में रैंक 130 थी। ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर लेना क्योंकि क्या पता कल की Shift में यहां से क्वेश्चन बन जाए। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, वायु की आर्द्रता को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं? तो हाइग्रोमीटर इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अपना हाथ जगन्नाथ मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? सव्य का काम आ, स्वयं करना अच्छा होता है, इस प्रकार से इसका अर्थ हो जाएगा। बंदर क्या जाने नींबू का स्वाद मुहावरे को सही करना था, तो अदरक दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, इस प्रकार से हो जाएगा। गोवा का मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? पहली Shift में पूछा गया था, प्रमोद सावंत जी हो जाएंगे राइट आंसर। प्रमोद सावंत गोवा की ग्यारहवीं सॉरी के ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं। पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य दोस्तों गरीबी दूर करना और आत्मनिर्भर आत्मनिर्भरता पर जोर दिया गया था। पांचवी पंचवर्षीय योजना में कार्यकाल था 1974 से 1978। यह योजना दोस्तों गरीबी हटाओ, रोजगार, न्याय, कृषि उत्पादन, रक्षा केंद्रित थी, ये आपको याद रखना है। दोस्तों एक क्वेश्चन था कि अयस्क धातु है तो दूध क्या होगा, तो इसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग मक्खन राइट आंसर हो जाएगा। एसपीजी की फुल फॉर्म पूछी गई थी तो special protection group right answer रहेगा दोस्तों। तमिलनाडु का नृत्य पूछा गया था तो भरतनाट्यम ऑप्शन में था दोस्तों, यही राइट आंसर हो जाएगा। भरतनाट्यम भारत में शास्त्रीय नृत्य का सबसे पुराना रूप है, ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर लेना क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। और बाकी दोस्तों जो भी PDF है हमारी एनालिसिस की, वो आप यहाँ से यूट्यूब फ्री PDF से download कर सकते हैं। बड़ा इजी सा कॉन्सेप्ट है बिल्कुल, आपको एक बार Only Top Study आपको download करना है, इसमें अपनी डिटेल फिल करनी है। और दोस्तों यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जाकर के आप सारी PDF download कर सकते हैं। यहाँ पे टॉपिक वाइज भी मिल जाएगी, एनालिसिस की मिल जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट PDF है दोस्तों यहाँ पे जो SSC GD वालों के लिए, वो 1400 प्रश्नों की जो PDF है, जिसमें से दोस्तों अगर मैं आज बोलूँ तो कम से कम भी दसियों क्वेश्चन दोस्तों उसमें से आए होंगे। तो आप उस PDF को जरूर पढ़ के जाना, उससे बहुत हेल्प हो जाएगी। बाकी अगर मैं बात करूँ दोस्तों टॉपिक वाइज जितनी भी मेरी वीडियोज़ हैं, 20 टॉपिक पर हो गई, संभावित प्रश्न की होगी, उनकी मैंने छोटी छोटी प्लेलिस्ट बना रखी है बीस बीस वीडियो की, उनके लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उनको भी पढ़ के जा सकते हैं। देखिए थोड़ी सी मेहनत करने की ज़रूरत है, अभी बिल्कुल लास्ट चल रहा है, अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे ऐप को download करके और ये PDF download कर लेंगे तो ये थोड़ी सी मेहनत है। और दो प्लेलिस्ट जो मैंने बताई अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उनको पढ़ लेंगे तो ये बहुत हो जाएगा आप लोगों के लिए। पंद्रह क्वेश्चन तक आप ला सकते हैं अगर आप लोगों ने अभी तक तैयारी नहीं की है, उनके लिए बता रहा हूँ मैं। और हमारी जो मास्टर PDF है इसमें तो सब कुछ मिलता ही है आप लोगों को, इसको भी आप वन फिफ्टी रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ से आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है। और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much, bye bye और टेक केयर, ख्याल रखें अपना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और बेल आइकन को जरूर ऑन रखिए क्योंकि यहाँ से आप लोगों को दोस्तों हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा।